नमस्कार, मैं Rohanbhende और आप देख रहे हैं SidhiBaat, SidhiBaat सीधे सवालों के साथ। हमारी चेतनाओं पे झूठी खबरों ने और मिसलीडिंग खबरों ने इतना इतना जमावड़ा लगा दिया है कि हम यह सोच, सोचने में विफल है या फिर हम यह डिसाइड नहीं कर पा रहे कि अच्छी खबरें यानी सच खबरें क्या है और झूठी खबरें क्या है। मैं हर, हर हफ्ते आपको Khabrokadhobighat में इन सारे सारे चीज़ों से रूबरू करवाता ही हूँ, लेकिन आज SidhiBaat में भी मैं इसी पर बात करूँगा। मेरे दोस्तों ने, मेरे बहुत सारे जो इंटेलेक्चुअल्स हैं जो मेरे फोरम में रहते हैं, जो मेरे कॉन्टैक्ट्स में हैं, उन्होंने जब Tablighi Jamaat का इशू रेज हुआ तो उस पर कंसर्न्स जाहिर करते हुए बहुत सारे डिस्कशंस किए थे। उन्होंने मुझे यह कहा कि जो मीडिया बता रहा है वही एक्चुअल है, Tablighi Jamaat सही में कोरोना फैलाने के लिए India में आया है, विदेशी नागरिक जितने भी आए हैं उनके वजह से कोरोना फैल रहा है। मैं उस समय भी उनको समझा रहा था कि देखिए कैसा है, एक तो ये नई बीमारी है और आपको टीवी जो दिखा रहा है वह पूरा सच नहीं है या फिर वह मिसलीडिंग खबरें हैं, उससे आप तर्क, तर्कसंगत डिबेट नहीं कर सकते या फिर किसी भी फाइनल एस्पेक्ट्स पे नहीं पहुंच सकते। लेकिन उस समय मैं उनको समझाने में फेल रहा था क्योंकि मीडिया ने उन पर इतना अटैक किया मेंटली, इतना propaganda चलाया कि वह खबर झूठी खबर सही हो गई थी। कल Mumbaihighcourt ने एक जजमेंट देते हुए Tablighi Jamaat पर बावन पन्नों का अपना जजमेंट दिया। उसमें Mumbaihighcourt ने सीधी तरह से यह कहा कि विदेशी नागरिक जो भी Tablighi Jamaat से आए हुए हैं, इनको मीडिया ने, प्रिंट मीडिया ने और टेलीविजन मीडिया ने टारगेटेड करके यह भ्रम फैलाया कि यही लोग कोरोना के लिए जिम्मेदार हैं। इसी के साथ हाईकोर्ट ने यह भी बताया कि पूरे धड़े ने इस जमात को या फिर इस जमात के जमात से जुड़े हुए लोगों को बेका, बेमालूम तरीके से और टारगेटेड तरीके से उनको पूरे भारत के सामने या फिर भारत की जनता के सामने अपराधी की तरह पेश किया, जबकि ये सारे लोग कन्विक्टेड नहीं है या फिर इनका कोई दोष नहीं है। हाईकोर्ट का जजमेंट, हाईकोर्ट का जजमेंट इसके बाद हम कुछ, हमारे पास कुछ नहीं बच जाता है, क्योंकि वहां सारे तथ्यों को देख के, सारे चीजों को देख के पर के ही हाईकोर्ट अपना जजमेंट देता है। ये हुई घटना। अब इस घटना से जुड़े मेरे कुछ सवाल हैं।
पहला सवाल पहला सवाल मेरा आप लोगों से है, आप दर्शकों से है कि आप अब बताइए, जो डेटा आपने कंज्यूम किया था, जो चीजें आपने आपके दिमाग में झूठी खबरों के वजह से बिठाई थी, क्या उस वजह से आपने किसी किन, कुछ लोगों के साथ बैर लिया था? मुझसे ही किसी के बहुत लोगों ने झगड़ा किया, मुझे बहुत लोगों ने गालियां दी। तो आप यह आपसे यह सवाल है कि क्या अब ये हाई कोर्ट के जजमेंट के बाद आपने जो चीजें की थी वो बदल जाएगी? क्या अब आपको खुद को दोषी मानते हैं कि आपने झूठी खबरों के बहकावे में आकर खुद को ऐसे डिजाइन किया जो जिसके वजह से आज आप खुद खुद आपके आप पर खुद पर प्रश्न चिन्ह लगाया है? क्या यह सवाल आपसे नहीं बनता है? दूसरा सवाल मीडिया से, वो तमाम टेलीविजन के एंकर, वो तमाम टेलीविजन के पत्रकार, वो तमाम प्रिंट मीडिया के पत्रकार, संपादक रूप में, संपादक रूम में बैठे हुए सभी डेस्क एडिटर, फॉर्मल एडिटर और चीफ एडिटर, सारी संपादकीय टीम, जिन लोगों ने इस propaganda चलाने के लिए हाथ बाहर लगाया, जिन लोगों ने इस propaganda को प्रमोट किया, एएनआई जो न्यूज एजेंसी है उन्होंने 918 पीस पब्लिश किए हैं Tablighi Jamaat पर। तो एएनआई की एडिटर स्मिता प्रकाश, क्या इन सारे लोगों को अब माफी नहीं मांगना चाहिए? क्या यह सवाल नहीं बनता है? क्या यह सवाल उनसे नहीं पूछा जाना ही चाहिए कि आपको, आपने पूरे समाज को, पूरे देश की जनता को, पूरे दर्शकों को मूर्ख बनाया, क्या इसकी जिम्मेदारी तय नहीं होना चाहिए? क्या यह सवाल नहीं बनता है? क्योंकि यह सिर्फ मीडिया का गढ़ा हुआ तंत्र नहीं था, इसमें सरकार ने भी हाथ बाहर लगाया था। दिल्ली सरकार ने स्पेसिफिकली एक कॉलम, जब कोविड के नंबर्स दे रहे थे तो कोविड के नंबर्स में एक स्पेशल कॉलम लगाया था जिसमें वह हर रोज Tablighi Jamaat से आने वाले नंबर्स को दिखा रहे थे। ऐसा propaganda पूरे तरफ से चलाया, तो यह एक सवाल सरकार से भी पूछना चाहिए कि क्या अब आप लोग माफी मांगेंगे? क्या यह सवाल आपसे नहीं बनता है? क्या केंद्र सरकार के जो अधिकारी, जो मेडिकल ऑफिसर्स थे, जो टारगेटेड कर रहे थे Tablighi Jamaat को, क्या वह माफी मांगेंगे? क्या यह सवाल नहीं बनता है? एक और सवाल उन लोगों से जो उस समय propaganda फैला रहे थे और मारने की बात कर रहे थे कि ये लोग विदेश से आए हैं, हमारे यहाँ पे कोरोना फैला रहे हैं, तो इन पर जानलेवा कार्रवाई करें, इन पर, इनको खत्म कीजिए, ऐसे भी प्रचार किए गए। तो क्या यह सवाल नहीं बनता है कि इन झूठी खबरों के वजह से जो हमारे समाज को मिसलीड किया गया है, इनको आज कानूनी कार्रवाई होना चाहिए? ये सिर्फ मैं यह नहीं कह रहा हूं कि आप सिर्फ इनको माफी मांगने, मैं तो यह कह रहा हूं कि हर टेलीविजन एंकर, हर टेलीविजन के पत्रकार, संपादक तथा स्मिता प्रकाश जो एएनआई की एडिटर है, उन पर कानूनी कार्रवाई होना चाहिए। क्या यह सवाल नहीं बनता है? क्योंकि इन लोगों ने पूरा का पूरा एक तंत्र खड़ा किया है जिसमें एक झूठ परोसा गया और उस झूठ को एक्चुअल में फैक्ट्स बता के सब लोगों को दिखाया गया। हर खबर की, वो फिर सुशांत सिंह राजपूत की हो या फिर और किसी की हो, इन खबरों की अंतिम विदाई ऐसे ही होगी जब कोर्ट्स के डिसीजन आएंगे। तो आप दर्शक ऐसे सारे दिखाए गए झूठ को, propaganda को जब जब कंज्यूम करते जाएंगे तो आपका ही नुकसान होगा। आज के लिए इतना ही, कल फिर और मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.